आपने मोशन वाले बेग्राउंड देखी होंगे जिने आज करें सभी वीडियो क्रेटर यूज करते हैं और यह आपके वीडियो को बहुत ही इंगल्स कर देता है अब ऐसे मोशन बेग्राउंड आप खुछ से बना सकते हैं इसके लिए आपको कहीं से परचेज नहीं करना हो करना जिसके अंदर विप्त के अंदर आपको यहां भी 1080 एंड हाइट के अंदर 90 20 पर करके क्रियेट न्यू डिजाइन पर क्लिक कर देना इसके बाद ने आपके सामने एक ब्लैंक प्रोजेक्ट आ जाता है जिसके अंदर आपको सारा एक कहाम करना है और इस साइड में हैं से ड्रैग और ड्रॉप कर देना जैसे करेंगे इस पर एक ऐसी तरीके की फ्रेम आसा जाएगी अब इसके अंदर आपन यहां पर एक McK बेकरांड लगाने व הי और यहां पर बहुत सारे हैं जो इसा आपको अच्छा लगे वह आप यहां पर ले सकते हैं मैं यहां पर ब्लैक वाला लेने वाला हूं तो यह लेने के बाद में वापिस से आपको क्या करना है elements के अंदर ही search करना है moving white dot जैसे यह आप word type करेंगे यहां पर बहुत सारे dots आएंगे वाप इससे graphics पर क्लिक करना और यहां पर इस वाले को उठा के यहां पर लेकि आजाना है यहां से आपको इसके size को है वो छोटा कर देना है टाकि यह अच्छा लगे तो यहां मैं इसको यहां पर set करूंगा कुछ इस तरिके से यहां से आपको कुछ इस तरीके से likes को आप चोटा भी रख सकते बड़ा भी रख सकते हैं इसके बाद इसको पूरे के अंदर फील करना है तो इसके लिए आपन क्या करेंगे यहां पे एक प्लस डूप्लिकेट का उप्सन नज़ा आ रहा है क्लिक कीजिएगा जैसी करेंगे यहां पे बन किया जाएगा इसी तरीके से आपको यह बहुत सारे बना लेने हैं इनको सब को सेट करना है तो यहां से कुछ इस तरीके से आप जितने भी यह अपने पास ब्लैक प्रोजेट है वाले को क्लिक करें यहां पे लोग का इसको ऐक लोग कर दीजेगा इसके बाud लुग को डिऋक्रीच करें है जैसे डुप्लिकेट करेंगे कुछ इस तरीके से यह नजर आएगा तो आपको इसको यहां से सेट करना है अपने अकोर्डिंग तो मैं इसको यहां प्रेट कर देता हूं कुछ इस तरीके से और देखता हूं कैसा लग रहा है तो यहां पर सई से सेट नहीं हुआ है तो मैं इसको एक बार के लिए वापिस से अंडू करूंगा और सिलेक्ट करके डुब्लिकेट कर के इसको यहां पर कुछ इस तरीके सेट करूँगा थोड़ा सा उपर है आपकी से डूब्लिकेट लेर बनाऊंगा आगे सेट करूँगा एक डूब्लिकेट और बनाऊंगा और सेट करूँगा और एक डूब्लिकेट और बना दूगा कुछ इस तरीके से अब क्या करना होगा आ यहां पर आपने पास एक बेग्राउंड जैसा मुशन बेग्राउंड क्यार हो गया इसको आप यहां पे डाउनलोड कर लेंगे डाउनलोड करने के लिए यह अपने पास वीडियो है वह सिक्स पॉइंट 5 सेकंड का कुछ इस तरीके का ठीक है तो इसको यहां से क्लोज इसको Dá सो यहां पर ये डाउंलोड हो जाता है तो तो इस तक यूट यह ब्लेख इसके अंदर आपने करेक्षिन कर सकते हैं अगर अपशन इसको दूसरा और बनाना चाहते हैं तो यहां पे आप लिखेंगे वाइट फोग लिख देंगे या फिर वाइट बलर यह करके सेर्च करेंगे तो बहुत सारे बलर आ जाएंगे जिसको अपन यहां पे सेट कर सकते हैं नहीं यह अच्छा नहीं लगता तो इसको लाएंगे यह भी सहीं नहीं लग रहा हाँ यह वाला है इसको सेट करेंगे और इसकी जो विप्त और हाइट है वो यहां पे इ एक second background भी ready हो जाएं इसके size को बढ़ा लेंगे कुछ इस तरीके से ओके तो यहां पर अपने पास एक दूसरा background रेडि हो जाता है जिसे अपने यहां से download कर लेंगे अगर यह download नहीं करना चाहते हैं तो अपने यहां पर बहुत सारे मिल जाते हैं अपने पास gradient वगेरा अपने इसको अलग अलग इसको इस तरीके से create कर सकते हैं जैसे आपकी इच्छ है यहां पर बहुत सारे elements मिलते हैं जिसकी help से आप अच्छे moving background create कर सकते हैं कुछ इस तरीके से और इसको फूरा बेक ले जाना है तो आपको यहां पर के layer पर click करके send to bake करके इसको आपको control यहां पर यह वाला click करेंगे तो कुछ इस तरीके से background आ जाएगा इसको भी download कर लेंगे और बहुत सारे background आपने खुद से create कर सकते हैं तो I hope यह वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा और इस वीडियो को आप यूज ले सकते हैं अपने किसी वीडियो के अंदर या यूटूब वीडियो के अंदर भी थैंक यूपर वाचिंग दिस वीडियो मिलते हैं नेक्स वीडियो में